सोगा जी इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप लोग गर बेठे ही किस तरह से जीवन पर्मान पत्र यानि लाइब सर्टिपिकेट के लिए अपलाई कर सकते हैं और साथ में ये भी देखेंगे कि लाइब सर्टिपिकेट बनाने के लिए कौन सा सौप्ट्वेर को तो उनको साल में एक बार अपना जीवन पर्मान पत्र अपलाई करना होता है जिससे सरकार को पता चल जाता है कि अभी वो आदमी जीवित है और अगर आप लोग अपलाई नहीं करते हैं तो आपका प्यांसन आना बंद हो जाता है आप लोग किसी भी परकार का भी प्यांस पसंदारी है तो आप लोगों को साल में एक बार जीवन परमानी करन जरूर करना चाहिए तो वीडियो में आप लोग अंतक बने रहे हैं साथी दोस्तो अभी तक आप लोगों ने हमारे चेनल को सस्क्राइब नहीं करा है तो सस्क्राइब कर ले एंब लैकन तो भी प्रेस कर वीडियो पसंदा है तो वीडियो को Lack करना ना भूले तो चलिए श्टार्ट करते हैं सब से पहले तो जीवन परमान के इस Official Portal पे आजाना है मैंने इस Portal का Link जो है वीडियो के description में दे रखा है आप क्लिक करके विजित कर सकते हैं जब आप लोग इस portal पे आ जाते हैं तो उपर बे आप लोग को जो है download का एक icon मिल जाता है इस icon पे जो है आप लोग किलिक कर लेंगे अब आप लोग के सामने download application का page खुल जाता है तो scroll down करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है नीचे आने के बाद यहां पे सबसे पहले आप जिस टैप का capture है यहां पे लिखा हुआ उसी तरह के capture को फिल कर लेना है और उसके बाद I agree to download वाले icon पे किलिक कर लेना है जैसे ही किलिक आप लोग करते हैं तो आपके email ID पे जो है one time password यानि की OTP send किया जाता है जैसा कि मेरे email ID पे जो है जीवन परमान के द्वारा OTP send किया है तो हम यहां पे email वाले tab को खोल लेते हैं तो यहां पे देख सकते हैं फ़र्ष्ट में ही जीवन परमान का OTP send किया गया है तो इसको open कर लेना है उसके बाद यहां पे जो OTP दिख रहा है इसको आप लोग कोपी कर लेंगे कोपी कर लेने के बाद आप लोग जो है फिर से लाइप सेटिपिकेट यदि mobile से बनाना चाहते है तो यहां पे देख रहे होंगे for mobile apps तो इसको download करके install कर लेना है तो हम यहां पे PC यानि की computer में करने वाले हैं तो यहां पे जो first में दिख रहा है for Windows OS इसमें आप लोग को एक link मिल जाता है download G1 परमान का तो इस पर click कर लेना है जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो उपर में कुछ लिखा हुआ एक pop-up आ जाता है download link hatch bill send to your email ID यानि कि आपके email ID में G1 परमान का जो है एक link send किया गया है तो यहां पर हम फिर से email ओयले tab को open कर लेते हैं तो यहां पे देख सकते हैं G1 परमान के द्वारा जो है एक link send कि लेना है अब यहां open करने के बाद जो उपर में देख रहे हैं G1 परमान installer इस पर click कर लेना है जैसे ही click करेंगे आप लोग यहां पे आप लोग के display में जो है G1 परमान का application यानि की software download होने लगता है तो download यहां पे complete होने दे लेना है जब finally G1 परमान का software download हो जाता है तो यहां पे आप लोग mouse का right button को click करेंगे click करने के बाद यहां पे पाचवी नमबर में जो आप लोग देख रहे है extra to G1 परमान installer इस वाले option पे click कर लेंगे जैसे ही आप लोग click करते हैं यह जो है यहां पे एक इसका file G1 परमान का जो है एक file बन जाता है तो इस file को open कर लेना है अब आप लोग को यहां पे और एक file मिल जाता है इसे भी open कर लेना है open करने के बाद यहां पे आप लोग देख सकते हैं कि G1 परमान installer का एक आप लोग को application यानि की software मिल जाता है तो right click कर लेना है click करने के बाद यहां पे first में आप लोग को मिल जाता है run as administrator इस पर click कर लेना है अब यहां पे भी आप लोग next कर लेंगे उसके बाद यहां पर install का एक icon मिल जाता है इसपर click कर लेना है जैसे ही आप लोग click करेंगे तो आप लोग के system में जो है g1 परमान का जो है यहां पे application यानि की software इसटॉल होने लगता है तो install यहां पे complete हो जाता है तो यहां पे जो गवन पर्मान का जो है registration पेज खुल जाता है तो सबसे पहले अपने डिवाइस का यहाँ पे registration कर लेना है यानि की operator identification यहाँ पे करने के लिए बोला जाता है तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे अधार नमबर को enter करेंगे आप लोग का mobile नमबर क्या है? और यहाँ पे आप लोग अपने email id को enter कर लेंगे उसके बाद निचे जो generate OTP का एक icon मिल जाता है इस पर click कर लेना है अब आप लोग के mobile और email id पे जो है one time password यानि की OTP send किया गया होगा उसको यहाँ पे भर लेना है देन okay वाले icon पे click कर लेना है अब आप लोग के सामने दूसरा page open हो जाता है तो यहाँ पे operator name को यहाँ पे लिख लेना है जो भी operator name होगा यहाँ पे भर लेना है उसके बाद यहाँ पे consent दे देना है और उसके बाद biometry ascan वाले icon पे click कर लेना है जैसे ही click करेंगे तो आप लोग का जो finger device है यानि कि mantra device है या पिर morpo device है उस पर light जल जाता है तो आप अपने finger को वहाँ पे दे देंगे जब आप लोग का finger यहाँ पे success हो जाता है तब आप लोग के सामने एक pop-up आ जाता है जैसा कि आप लोग डिस्पले पे देख रहे हैं operator authentication successfully अब इसको ok कर लेना है ok कर लेने के बाद आप लोग के सामने जो है pensioner identification का जो है यहाँ पे details मांगा जाता है तो आप लोग जिसका भी G1 परमान पत्र यानि की life certificate बनवाना चाहते है उनके details को यहाँ पे फिल करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे अधार number को भर लेंगे उनका mobile number क्या है mobile number को भर लेना है उनका email id क्या है email id को enter कर लेना है उसके बाद generate OTP वाले option पे click कर लेना है अब आप लोग जिनका life certificate यानि की G1 परमान पत्र के लिए apply कर रहे हैं उनके mobile और email id पे one time password यानि की OTP send किया गया ह उसको फिल कर लेना है देन यहाँ पे OTP वाले icon पे click कर लेना है जैसे ही आप लोग 평ge वाले icon पे click करते हैं आप लोग के सामने जो है पंसे नर का details का page खुल जाता है अब आप लोग यहाँ पे पांसिनर को यहाँ पर भर लेंगे जो भी name होगा यहाँ भर लेना है next में यहा का pension कौन से परकार का है यहाँ पे select कर लेना है जैसे family हो गया, अधर हो गया, services हो गया तो यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा option मिल जाता है तो आप लोग का जो भी pension का परकार है यहाँ पे select कर लेना है next में यहाँ पे organization टैप में आप लोग central government में job कर रहे थे कि किस में कर रहे हैं यहाँ पे भी बहुत option देखने को मिलता है यहाँ पे भी आप लोग अपने according यहाँ पे select कर लेंगे अब यहाँ पे next में sanctioning authority में आप लोग को मंजूरी कहां से मिला है central government के दुआरा यहाँ पे defense रखा होगा यानि कि pensioner के पास आपको मिल जाएगा तो यहाँ पे PPO number को fill कर लेना है उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है are you remarried यानि कि आप लोग दुबारा साधिक किये हैं यदि किये हैं तो यहाँ पे yes पे टिक करेंगे otherwise no पे टिक कर लेना है next में यहाँ पे dispersing agency मिल जाता है तो यहाँ पे bank को select कर लेना है उसके बाद next में यहाँ पे agency मिल जाता है तो agency पे click कर लेना है तो आप लोग का pension का पेशा किस में आता है तो यहाँ पे आप अपने bank के name को यहाँ पे select कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे आप लोग bank account number को फिल कर लेंगे जो भी account number होगा यहाँ पे account number को भर लेना है अब next में यहाँ पे पूछ रहा है कि are you re-employed याने कि फिर से जो है आप लोग job कर रहे हैं यदि कर रहे हैं तो yes पे टिक करेंगे अदर्वाज यहाँ पे नौपे टिक कर लेना है नौपे टिक कर लेने के बाद यहाँ पे जो नीचे next का एकन मिल जाता है इस आइकन पे किलिक कर लेना है अब आप लोग के सामने जो है यहाँ पे पैंसनर का सारा details आ जाता है तो सभी को एक बार रिचेक कर लेना है चेक कर लेने के बाद नीचे जो consent देने का है यहाँ पे दोनों में consent को दे देना है यानि की agree पे tick कर देना है और उसके बाद submit वाले icon पे click कर लेना है अब आप लोग के सामने फिसे एक pop-up आ जाता है तो यहाँ पे भी term and condition को accept कर लेना है यानि की consent दे देना है और उसके बाद नीचे जो biometry scan का जो एक icon मिल जाता है इस icon पे click कर लेना है जैसे ही आप लोग click करते हैं आप लोग का mantra या फिर वर्फो device जो भी device है वो उसमे light जल जाता है इसमें जो है पेंसनर का finger ले लेना है जब आप लोग finger ले लेते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यह कुछ इस तरह success लिख करके आ जाता है अब आप लोग display पे देख रहे हैं थैंक्यू फोर submitting digital life certificate यानि कि अब आप लोग का जो है life certificate बन जाता है तो यहाँ पे जो पर्मान ID आप लोग को मिल जाता है इसका एक screenshot रख लेना है या फिर इसका number कहीं पे not करके रख लेना है अब आप लोग जो है जीवन पर्मान के official portal पे आ जाएंगे पोर्टल पे इसलिए आना है क्योंकि यहाँ से जो है आप लोग को life certificate डाउनलोड करने का रहता है तो जब आप लोग इस portal पे आ जाते हैं तो यहाँ पे last में आप लोग देख रहे हैं पेंसनर लोग इन का एक icon मिल जाता है इस icon पे आप लोग किलिक कर लेंगे किलिक करने के बाद आप लोग के सामने पेंसनर का जो है साइनिंग पेज खुल जाता है अब आप लोग उन्ने जो भी असकीन सोट करके रखा था परमान ID को या फिर लिख करके रखा था उस परमान ID को यहाँ पे फिल कर लेना है जिस टाइप का कैपचा यहाँ पे लिखा हुआ है उसी तरह के कैपचा को यहाँ पे भर लेना है देन यहाँ जनरेट OTP पे किलिक कर लेना है अब आप लोग के मोबाइल नंबर पे जो है वन टाइम पासवर्ड यानि की OTP सेंड किया गया होगा उसे यहाँ पे फिल कर लेना है उसके बाद लोग इन वाले आइकन पे किलिक कर लेना है अब आप लोग के सामने आप लोग का Life Certificate यहाँ पे सो हो जाता है अब आप लोग इसका यूज कहीं भी कर सकते हैं जहाँ पे भी आप लोग का जोरत पड़ता है life certificate का वहाँ पे दे सकते हैं यदि आप लोग इसे download करना चाहते हैं तो यहाँ पे click hair का एक icon मिल जाता है इस icon पर आप लोग click कर लेंगे जैसे ही click करते हैं तो आप लोग का life certificate यहाँ पे download होने लगता है तो download complete होने दे लेना है जब download हो जाता है तो इसे open करके अपने पास print out कोपी करके रख लेना है या फिर कोई भी cyber kfk द्वारा जो है life certificate आप लोग बनवाते हैं तो वहाँ से आप लोग पावति को ले लेंगे ताकि बाद में आप लोग का कोई भी problem ना हो तो आई होप आज की ये वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि लैप certificate याने की जीवन परमान पत्र किस तरह से बनाया जाता है अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह का निव वीडियो में निव अपडेट के साथ तब तक के लिए जाहिन बंदे मातरम